रुद्राक्ष का महत्तव रुद्राक्ष के परकार याने कि कितने परकार के होते हैं मुखी रुद्राक्ष कई परकार के होते हैं जिन में परमुक रुद्राक्ष 15 परकार के पाई जाते हैं जिन में गोरी संकर से लेकर पंदरा तक रुद्राक्ष हैं इसके अनेक प्रकार से लाब हैं यू तो रुद्राक्ष को विज्यानिक आधार पर बिना मंतर का उचारण किये भी धारण किया जा सकता है किन्तु यदि सास्तरिय विदी से रुद्राक्ष को अभी मंतरीत करके दारण किया जाई तो अति उत्तम है रुद्राक्ष को अभी मंतरीत कराया जाई और फिर उसे उपयोग में लाया जाई पर तेक रुद्राक्ष के लिए गरंतों में अलग-अलग मंतरों का उलेक्या मिल ग्योतिस सास्तर के नुसार जात्तक के ग्रैपरतिकुल होने पर रुद्राक्ष की मालादारन करने से ग्रों का अनुकुल फल प्राप्त होता है। परंतु एक मुखी एवं गोरी संकर रुद्राक्ष का बड़े आकार का अधिक मैतो है तथा कल युग में काला रुद्राक्ष अत्यधिक उप्योगी एवं लाबकारी माना गया है। इसकी पैदावार मुख्यते इंडोनेसिया, नेपाल एवं भारत के कुछ स्तानों में होती है। रुद्राक्ष के प्रकार यह है रुद्राक्ष साकसात बगवान संकर का सवरूप है। इसमें भगती व्य मुक्ती दोनों की प्राप्थी होती है। दारक पवित्तर व्य पाप मुक्त होकर प्रम्ब्रम की प्राप्थी करता है। यह तेंत दुरलब रुद्राक्स है एवं अनेक कारियों में सफलता परदान करता है एक मुखी रुद्राक्स सरवसी दी परदाता रुद्राक्स कहा गया है यह सातवीक सक्ति में विर्दी करने वाला मोक्स परदाता रुद्राक्स है जिसके घर में यह रुद्राक्स होता है वहाँ लक्समी का स्थाई वास हो जाता है तता उसका घर धन्दा नेवेब और परतिष्ठा और देविये किरपा से भर जाता है सनक्सेप में यह दरम अरत काम मोक्स को देने वाला चत्तु वरग परदाता रुद्राक्ष है उपयोग से लाब क्या क्या है जो मनुश्य उच्छेष्ट अथ्वा एपवित्र रहते हैं अथ्वा बुरे करम करने वाले होते हैं वे इस रुद्राक्ष को सपर्स करने से सबी पापों से मुक्त हो जाते हैं इस रुद्राक्स को कंट में दारण करने वाला मेहतो कांकसी होता है और उसके सबी कारिये सफल होते हैं इसे सिर के उपर रखकर सनान करने से अनेक गंगा सनान का फल प्राप्त होता है इस रुद्राक्स को दारण करने से सबी देवता और देविये देवियां सबते ही परसन हो जाते हैं तथा इच्छित फल परदान करते हैं उप्योग मंतर ओम हरिन नमे ओम नमस शिवाए दो मुखी रुद्राक्स हम अगले वीडियो मा आपको बताएंगे उसका महतम क्या है